हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए करंट अफेयर का पार्ट टू, जो कि मई महीने का है। मई महीने का एक और वीडियो पहले अपलोड कर दिया गया है, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो जाके आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, अगले महीने से जो करंट अफेयर का पार्ट होगा वो चार वीडियो में कवर कर दिया जाएगा, जो आपको वीकली फॉर्म में मिल जाएगा। मतलब एक से सात तारीख तक का करंट अफेयर आठ तारीख एक वीडियो में कवर कर दिया जाएगा, आठ तारीख से लेकर चौदह तारीख का वीडियो का कवर पंद्रह तारीख को कवर कर दिया जाएगा। इस तरह से आपको पूरे महीने में चार वीडियो मिलेंगे, जो कि करंट अफेयर के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण है और सारे क्वेश्चन एग्जाम में आपको इन्हीं वीडियो से देखने के लिए मिल जाएंगे। ठीक है, तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पे दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह के यूजफुल कंटेंट वाले वीडियो आपको हमेशा मिलते रहे। चलिए तो आइए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, वीडियो के जरिए केवाईसी शुरू करने वाला देश का पहला बैंक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, Kotak Mahindra bank. ठीक है, कोटक महिंद्रा बैंक बैंक है जो केवाईसी शुरू किया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आप अपना केवाईसी करवा सकते हैं। केवाईसी होता है नो your customer. अगर हम बात यहीं पे बंधन बैंक की करते हैं तो बंधन बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता में है और इसका जो इस्टेब्लिश इस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था वो दो हज़ार एक में हुआ था। अगर कोटक महिंद्रा बैंक की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और ये दो हज़ार तीन में इस्टेब्लिश्ड हुआ था। अगर हम बात यस बैंक का करते हैं तो यस बैंक का हेडक्वार्टर भी मुंबई में है और इसका गठन दो हज़ार चार में हुआ था। अगर हम बात केनरा बैंक की करते हैं तो केनरा बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में है और इसका गठन इस्टेब्लिशमेंट उन्नीस सौ छह में हुआ था। लेकिन याद रखिएगा ये जो बैंक था वो नेशनलाइज हुआ था नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, इंडिया पोस्ट ने किसे श्रद्धांजलि देने के लिए मुंबई के ऐतिहासिक जीपीओ भवन में एक विशेष पोस्टल कवर जारी किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, प्रवासी श्रमिकों के लिए। ठीक है, अगर हम बात इंडियन पोस्ट की करते हैं तो इंडियन पोस्ट का हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर इंडियन पोस्ट का है न्यू दिल्ली में और इस्टेब्लिशमेंट इसका हुआ था अठारह सौ चौवन ईस्वी में और अभी इसकी जो महानिदेशक हैं वो है अरुंधति घोष। ठीक है, देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो क्या जाता है कि आप करंट से रिलेटेड जो स्टैटिक फैक्ट हैं इसके वो याद रखिएगा, क्योंकि जो क्वेश्चंस आज के डेट में स्टैटिक जीके के फॉर्म में पूछे जाते हैं वो कहीं ना कहीं उनका रिलेशन करंट अफेयर से होता है। चलिए तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा question number third. Question number third कह रहा है स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने भारत का पहला साइबर स्पेस एक्सेलरेटर लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक। ठीक है, कर्नाटक की अगर हम बात कर लेते हैं तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। अगर इसके हम सीएम की बात करते हैं तो अभी इसके जो प्रेजेंट में मुख्यमंत्री हैं वो हैं बी एस येदियुरप्पा। ठीक है, यहाँ लोकसभा की सीट है अट्ठाईस, विधानसभा की सीट है दो सौ पच्चीस। यहाँ के राज्यपाल हैं वजुभाई वाला।
ठीक है, और कर्नाटक से कुछ चीज याद रखिएगा कि यहाँ बनरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान, राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान और चिंकारा वन्यजीव अभयारण्य है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number four. Question number four कह रहा है, सरकार ने कोविड उन्नीस के कारण प्रभावित हो रहे शैक्षिक बस को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए किस कार्यक्रम को शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री ई विद्या। ठीक है, और इसके तहत याद रखिएगा बारह नए डीटीएच चैनल शुरू किए गए हैं। ठीक है, बारह न्यू डीटीएच चैनल शुरू किए गए हैं जो कि पढ़ाई को कंटिन्यू रखेंगे और जारी करने में मदद करेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number fifth. Question number fifth कह रहा है, किसकी अध्यक्षता वाली आईसीसी की क्रिकेट समिति ने गेंद पर साइन लाने के लिए थूक लार, थूक लार का इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की है। देखिए एक्चुअली आज से पहले होता क्या था कि गेंद पे साइन लाने के लिए जो प्लेयर्स होते थे वो लार का इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब इसको रोकने की सिफारिश की गई है। क्यों? क्योंकि आज के डेट में जो कोविड उन्नीस का जो खतरा चल रहा है, महामारी चल रही है, उसके कारण। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Anil Kumble. ठीक है, अगर हम बात आईसीसी की करते हैं तो आईसीसी का जो स्टैब्लिशमेंट हुआ था वो उन्नीस सौ नौ ईस्वी में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर दुबई में है। ठीक है, अगर अभी इसके चेयरमैन की बात करते हैं तो अभी इसके चेयरमैन है शशांक मनोहर। ठीक है, और अगर अभी इसके सीईओ की बात करते हैं तो इसकी सीईओ हैं मनु साहनी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number six. Question number six कह रहा है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की तिहत्तरवीं दो दिवसीय वार्षिक विश्व स्वास्थ्य सभा का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जिनेवा में। देखिए ये तो एक्चुअली अब कोविड उन्नीस के कारण ऑनलाइन हो रहा है। ठीक है, अगर हम डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं तो डब्ल्यू एच ओ का जो हेडक्वार्टर है ये भी जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, और इसका गठन उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था और इसके जो अभी हेड हैं वो कौन है, उनका नाम है टेड्रोस अधानोम। टेड्रोस अधानोम। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है, हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने सुपर अर्थ की घोषणा, खोज की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, न्यूजीलैंड। ठीक है, देखिए अगर हम बात कर लेते हैं न्यूजीलैंड की, तो न्यूजीलैंड की राजधानी कहाँ है? वेलिंगटन है। ठीक है, और इसकी जो करेंसी है वो न्यूजीलैंड डॉलर है। ठीक है, न्यूजीलैंड डॉलर है। अगर हम बात यहीं पे नेपाल की कर लेते हैं तो नेपाल की राजधानी काठमांडू है और इसका जो करेंसी है वो रुपया है। बांग्लादेश की बात कर लेते हैं तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है और इसका जो करेंसी है वो टका है। अगर हम चीन की बात करते हैं तो चीन की राजधानी बीजिंग है और इसकी जो करेंसी है वो युआन है। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे सुपर अर्थ की कर लेते हैं तो देखिए सुपर अर्थ होता क्या है? सुपर अर्थ होता है एक ऐसा प्लैनेट, ठीक है, जिसका कि मास जो होगा वो पृथ्वी से ज्यादा होगा। मतलब a planet whose mass higher than the earth is known as super earth. अभी तक तीस, अप्रॉक्स तीस सुपर अर्थ की खोज हो चुकी है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नाबार्ड के नए अध्यक्ष के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Govind Rajulu Chintala. इससे पहले कौन थे? हर्ष कुमार वानेवाला थे। अगर हम नाबार्ड की बात करते हैं तो नाबार्ड का गठन उन्नीस सौ बेरासी में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। ठीक है, हेडक्वार्टर इसका जो मुख्यालय है वो मुंबई में। कभी-कभी नाबार्ड का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा नाबार्ड का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है national bank for agriculture and rural development.
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मी अन्नपूर्णा पहल का शुभारंभ किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र ने किया है। ठीक है, अगर हम बात महाराष्ट्र की करते हैं, अगर ये सबसे पहले देख लेते हैं ये है क्या मी अन्नपूर्णा पहल। ये जो मी अन्नपूर्णा पहल है ये किसान और कृषि समुदाय के लिए है। ठीक है, किसानों और कृषि समुदाय के कल्याण के लिए ये योजना शुरू किया गया है। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे महाराष्ट्र की कर लेते हैं तो महाराष्ट्र से याद रखिएगा ये जो अभी यहाँ के सीएम हैं वो है उद्धव ठाकरे, शिवसेना पार्टी से बिलोंग करते हैं वो। ठीक है, यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं भगत सिंह कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। और यहाँ साथ ही साथ याद रखिएगा महाराष्ट्र में तंसा अभयारण्य है। ठीक है, अब बोरबिली राष्ट्रीय उद्यान है, बोरबिली राष्ट्रीय उद्यान है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में भारतीय रेलवे ने अपना पहला 12,000 हॉर्स पावर वाला इंजन सफलतापूर्वक चलाया है, इसका नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, back twelve. देखिए यहाँ पे ये बना किस फैक्ट्री में है, तो इसका अगर नाम याद रखिएगा, कभी कभी ये भी पूछ दिया जाता है ये बना कहाँ है, तो ये बना है इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री मधेपुरा में, जो कि बिहार में है मधेपुरा। ठीक है, electric locomotive factory Madhepura Bihar में है। ठीक है, अगर कभी इसका जो ये बैच ट्वेल्व है इसका इंजन नंबर है six double zero two seven. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक चीज होता है, आपने नाम सुना होगा बैच नाइन, बैच ट्वेल्व, तो ये जो डब्ल्यू ए जे है वो है क्या, आखिर ये डब्ल्यू ए जे स्टैंड क्या करता है? तो डब्ल्यू की अगर हम बात करते हैं तो डब्ल्यू डिफाइन करता है ब्रॉडगेज को, ठीक है, ए सी डिफाइन करता है एसी ट्रैक्शन को, और जो ये जी डिफाइन करता है वो डिफाइन करता है गुड्स ड्यूटी को। ठीक है, गुड्स ड्यूटी को डिफाइन करता है। अगर हम बात यहीं पे रेलवे बोर्ड की कर लेते हैं तो अभी रेलवे बोर्ड के चेयरमैन है विनोद कुमार यादव, और अभी जो तत्कालीन रेल मिनिस्टर है वो है पीयूष गोयल। ठीक है, पीयूष गोयल। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया गया? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी ट्वेंटी फर्स्ट में। ठीक है, देखिए चाय दिवस मनाने का मेन जो उद्देश्य है वो है कि जो भी श्रमिक चाय से रिलेटेड बिजनेस कर रहे हैं या खेती कर रहे हैं उन लोगों को अधिकार दिलवाना, दैनिक मजदूरी सही टाइम पे दिलवाना, रोजगार और स्वास्थ्य सुरक्षा सुनिश्चित करना, यही उद्देश्य है चाय दिवस मनाने का। ठीक है, तो ये इक्कीस मई को मनाया जाता है। देखिए अगर मई से इंपॉर्टेंट और कुछ भी दिवस आपको याद रखना होगा, देखिए जैसे कि है एक मई को याद रखिएगा मजदूर दिवस मनाया जाता है, तीन मई को मनाया जाता है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, आठ मई को मनाया जाता है रेड क्रॉस दिवस, ठीक है, बारह मई को मनाया जाता है नर्स दिवस, और इकतीस मई को मनाया जाता है विश्व तंबाकू निषेध दिवस। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें कुछ दिवस आपको याद रखने होंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है हाल ही में किस राज्य में दीदी वाहन सेवा शुरू की गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी मध्य प्रदेश में। ठीक है, ये योजना है कि आखिर दीदी वाहन सेवा योजना है क्या? दीदी वाहन योजना ये है कि आदिवासी क्षेत्र में ग्रामीण जो गर्भवती महिलाएं हैं उनके उनके लिए शुरू किया गया है ये दीदी वाहन सेवा शुरू। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे मध्य प्रदेश की कर लेते हैं तो मध्य प्रदेश के सीएम अभी शिवराज सिंह चौहान है। ठीक है, यहाँ के गवर्नर लालजी टंडन है। यहाँ लोकसभा में उनतीस सीट है, विधानसभा में 230 सीट है। साथ ही साथ याद रखिएगा यहाँ कान्हा, माधव, बांधवगढ़, पन्ना, सतपुरा, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान यही एमपी में ही है। ठीक है, और सबसे ज़्यादा याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा इंडिया में फॉरेस्ट कवर भी कहाँ है, तो मध्य प्रदेश में ही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया गया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी 22 मई को मनाया गया। ठीक है, देखिए और साथ ही साथ ये भी याद रखिएगा जो दिवस मनाया जाता है उसका थीम याद रखिएगा, क्योंकि आजकल थीम एग्जाम वाले को पूछना बड़ा फेवरेट क्वेश्चन हो चुका है। तो थीम या इसका जो है वो है our solution are in nature, our solution are in nature, मतलब हमारा जो समाधान है वो प्रकृति में है। ठीक है, हमारा समाधान प्रकृति में है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 है, ग्राहकों को डिजिटल मोटर बीमा पॉलिसी देने के लिए फ्लिपकार्ट ने किसके साथ समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बजाज अलायंस जनरल इंश्योरेंस के साथ। अगर हम बात यहीं पे बजाज अलायंस जनरल सर्विसेज की बात कर लेते हैं तो इसका गठन 2001 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर पुणे में है। ठीक है, और इसके जो अभी सीईओ हैं वो है तपन सिंघेल। क्या नाम है उनका? तपन सिंघेल। अगर यहीं पे हम फ्लिपकार्ट की बात कर लेते हैं तो फ्लिपकार्ट का गठन 2007 में हुआ है, इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई में है और अभी जो इसके सीईओ हैं फ्लिपकार्ट के उनका नाम है कल्याण कृष्णमूर्ति। ठीक है, कल्याण कृष्णमूर्ति। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 15, निम्न में से किस संस्था ने हाल ही में लीडिंग द गेम वेबिनार श्रृंखला की शुरुआत की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी आईसीसी। ठीक है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी का फुल फॉर्म होता है और आईसीसी का गठन 1909 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर दुबई में है। इसके चेयरमैन है शशांक मनोहर। ठीक है, शशांक मनोहर। अगर बात यहीं पे हम और दूसरे ऑप्शंस की कर लेते हैं, अगर हम फीफा की बात करते हैं तो फीफा का गठन 1904 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। और इसके जो प्रेसिडेंट है वो है जियानी इन्फेंटिनो। ठीक है, जियानी इन्फेंटिनो। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे बीडब्ल्यूएफ की कर लेते हैं, बीडब्ल्यूएफ का मतलब होता है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन। अगर बीडब्ल्यूएफ की बात करते हैं तो इसका 1934 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर है मलेशिया में। ठीक है, जो मलेशिया में कहाँ? कुआलालंपुर में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य में तत्पर योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी झारखंड में। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे झारखंड की कर लेते हैं तो झारखंड से रिलेटेड एक चीज और याद रखिएगा, अभी रिसेंटली झारखंड के सोहराई खोबर पेंटिंग को, क्या सोहराई खोबर पेंटिंग को जीआई टैग मिला है, ठीक है। सोहराई खोबर पेंटिंग को जीआई टैग मिला है जो कि झारखंड का है। और एक चीज और याद रखिएगा, जीआई टैग की अगर बात कर लेते हैं तो एक तेलिया रुमाल याद रखिएगा, ठीक है। तेलिया रुमाल कहाँ का है? तेलंगाना का है। इसको भी अभी हाल ही में जीआई टैग मिला, ये भी करंट का ही क्वेश्चन है। चलिए अगर बात यहीं पे हम झारखंड की कर लेते हैं तो झारखंड से याद रखिएगा इनके मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू, द्रौपदी मुर्मू। लोकसभा में यहाँ चौदह सीट है, विधानसभा में इक्यासी सीट है। और यहाँ साथ ही साथ और याद रखिएगा कि यहाँ बेतला राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, और पलामू, पारसनाथ, हजारीबाग, गौतम बुद्ध, ये सारे वन्य जीव अभ्यारण्य भी कहाँ है? झारखंड में है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है वित्त मंत्रालय ने हरित ऊर्जा उपकरणों की आयात शुल्क में कितने प्रतिशत की वृद्धि की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी 20%, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है निम्न में से किस राज्य ने बुखार क्लिनिक की शुरुआत की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सबको रोजगार मिलेगा पहल की शुरुआत की है? तो इसका भी जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश से और चीज याद रखिएगा, मध्य प्रदेश में ही सबसे पहले ई कचरा क्लिनिक खोला गया था, ठीक है, ई कचरा क्लिनिक खोला गया था। और मध्य प्रदेश की जो पुलिस है वो क्या किया, अब घर घर जाकर एफआईआर लिखेगी, तो यहाँ की जो राज्य पुलिस है वो एफआईआर की होम डिलीवरी शुरू की है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। यहाँ मध्य प्रदेश में एक और जीवन अमृत योजना चलाया गया है, ठीक है। और मध्य प्रदेश में ही, मध्य प्रदेश में इंदौर में चरण पादुका योजना भी शुरू किया गया है, ठीक है। चरण पादुका योजना वो है जो कि कोविड महामारी के चलते जो प्रवासी मजदूर हैं, प्रवासी श्रमिक हैं, जो अपने घर की तरफ मूवमेंट कर रहे हैं और जो खाली पैर हैं उनको चप्पल या जूता मुहैया कराना ही चरण पादुका योजना है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा महा मध्य प्रदेश एक चीज़ और याद रखिएगा, ये सबसे ज़्यादा सोयाबीन और दलहन उत्पादक है भारत में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। हाल ही में भारत से सीमा विवाद के बीच किस देश ने अपना नया मानचित्र स्वीकृत किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी नेपाल, ठीक है। अगर हम नेपाल की बात करते हैं तो नेपाल की राजधानी है काठमांडू, इसका करेंसी है रुपया, और यहाँ के अभी प्रधानमंत्री हैं केपी शर्मा ओली, ठीक है, केपी शर्मा ओली। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अम्फान तूफान से नुकसान की भरपाई के लिए केंद्र सरकार ने पश्चिम बंगाल को कितने करोड़ रुपए दिए हैं? देखिए अभी आपने रिसेंटली सुना ही होगा अम्फान तूफान का नाम है, ये सबसे ज्यादा प्रभावित किया है पश्चिम बंगाल को और उड़ीसा को, ये दो स्टेट सबसे ज्यादा प्रभावित हैं इससे। तो इन्हें पश्चिम बंगाल के अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो पश्चिम बंगाल को एक हज़ार करोड़ दिया है, और अगर उड़ीसा क्वेश्चन पूछा जाए तो उड़ीसा को पाँच सौ करोड़ दिया है, ठीक है। दोनों पूछा जा सकता है, दोनों याद रखिएगा, ठीक है। अगर हम बात यहीं पे पश्चिम बंगाल की कर लेते हैं तो पश्चिम बंगाल के अभी सीएम है कौन? ममता बनर्जी।
और यहाँ के राज्यपाल कौन है? जगदीप धनखड़। ठीक है, जगदीप धनखड़ यहाँ धनखड़ यहाँ के राज्यपाल है। अगर हम पश्चिम बंगाल के बारे में और बात कर लेते हैं तो याद रखिएगा भारत का पहली डिजिटल पार्सल लॉकर सेवा इसी ने शुरू किया था, पश्चिम बंगाल ने पहला डिजिटल पार्सल लॉकर सेवा। ठीक है, और इसने एक प्रवासियों के लिए एग्जिस्ट ऐप लॉन्च किया है, एग्जिस्ट ऐप लॉन्च किया है प्रवासियों के लिए। ठीक है, और साथ ही साथ याद रखिएगा पश्चिम बंगाल का एक रेलवे स्टेशन है आसनसोल रेलवे स्टेशन। ठीक है, और ये आसनसोल रेलवे स्टेशन जो है यहीं खोला गया है, एक रेस्टोरेंट ऑन व्हील नामक रेस्टोरेंट खोला गया है आसनसोल रेलवे स्टेशन पे। ठीक है, पश्चिम बंगाल से और अगर कोई चीज़ याद रखना है तो याद रखिएगा यहाँ सुंदरबन, नेओरा घाटी, जल्दापाड़ा, ये सारा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? पश्चिम बंगाल में ही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है हाल ही में किसने ऑर्डर मी नामक ई कॉमर्स ऐप लॉन्च किया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, पतंजलि। देखिए अब पतंजलि ने ही ऑर्डर मी नामक ई कॉमर्स सेवा लॉन्च किया है। इस ऐप में है क्या? इस ऐप में है कि निजी स्टोर से मुफ्त होम डिलीवरी सामान आप मंगवा सकते हैं और 1500 डॉक्टरों को, ठीक है, 1500 डॉक्टरों का ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मुफ्त चिकित्सा सलाह देने की सुविधा उपलब्ध है। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे पतंजलि की कर लेते हैं तो पतंजलि की गठन 2006 में हुआ था। ठीक है, और इसका जो मुख्यालय है वो हरिद्वार में है। ठीक है, और इसके जो संस्थापक हैं वो कौन है? बाबा रामदेव हैं और साथ ही साथ आचार्य बालकृष्ण है। ठीक है, आचार्य बालकृष्ण, ये दोनों मिलकर पतंजलि का शुरुआत किए थे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है आरबीआई ने किस बैंक को 15,000 करोड़ रुपए ऋण देने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, Exim bank. ठीक है, अगर हम एग्जिम बैंक की बात करते हैं तो इसको क्या बोला जाता है? Export import bank of India. ठीक है, इसका पूरा नाम है export import bank of India. अगर हम आरबीआई की यहाँ पे बात कर लेते हैं तो आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में, इसका गठन 1935 में हुआ है, ये नेशनलाइज उन्नीस सौ उनचास में हुआ है और अभी जो इसके गवर्नमेंट हैं वो है शक्तिकांत दास, गवर्नर हैं जो है शक्तिकांत दास। ठीक है, आरबीआई से कुछ और चीजें याद रखिएगा कि आरबीआई ने अभी एक क्या किया है, वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2020 का आयोजन भी किया है, वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2020। ठीक है, आरबीआई से एक और चीज याद रखिएगा, इनने एक मनी ऐप लॉन्च किया है। ठीक है, मनी ऐप लॉन्च किया किन के लिए? जो विजुअली है, मतलब जो देख नहीं सकते उनके लिए मनी ऐप लॉन्च किया है। ठीक है, और साथ ही साथ आरबीआई ने क्या किया है कि डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए ट्विटर अभियान भी चलाया है। ठीक है, ट्विटर अभियान भी चलाया है। अगर यहीं पे हम और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं, यस बैंक का अगर बात करते हैं तो यस बैंक का जो है वो मुंबई में है हेडक्वार्टर, 2004 में स्टैब्लिश्ड हुआ था। केनरा बैंक का हेडक्वार्टर बेंगलोर में है, 1906 में स्टैब्लिश्ड हुआ था, उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी नाइन में ये जाके नेशनलाइज हो गया था। एग्जिम बैंक की बात करते हैं तो इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई में है, उन्नीस सौ बेरासी में स्टैब्लिश्ड हुआ था। एचडीएफसी की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर भी मुंबई में है और उन्नीस सौ चौरानवे में इसका गठन हुआ था। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 है, कौन सा राज्य राष्ट्रीय खेल 2022 की मेजबानी करेगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, मेघालय करेगा। ठीक है, अगर हम बात मेघालय की कर लेते हैं तो इसकी राजधानी है शिलोंग, यहाँ के सीएम है कॉनराड संगमा, यहाँ के गवर्नर हैं तथागत रॉय। यहाँ लोकसभा में दो सीट है, विधानसभा में साठ सीट है, ठीक है। और यहाँ से एक चीज और याद रखिएगा, वो है नोंगर बाइलेम अभ्यारण्य। नोगर बाइलेम अभ्यारण्य कहाँ है? यही मेघालय में है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है हाल ही में दुनिया के सबसे अधिक पैसा कमाने वाली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B Naomi Osaka. ये है कहाँ की? जापान की है। खेलती क्या है? टेनिस है, टेनिस खिलाड़ी है ये, ठीक है। अगर इससे पहले बात करते हैं तो इससे पहले ये किनको पीछे छोड़ के बनी है? तो वो बनी है सेरेना विलियम्स को पीछे छोड़ के। जो सेरेना विलियम्स कहाँ की है? अमेरिका की है, महिला टेनिस खिलाड़ी हैं ये भी सेरेना विलियम्स, इनको पीछे छोड़ के ये टॉपर बनी है। अगर बात यहीं पे हम और दूसरे ऑप्शंस की कर लेते हैं तो पीवी सिंधु बैडमिंटन खेलती है, सानिया नेहवाल भी बैडमिंटन खेलती है और स्मृति मंधाना क्रिकेट से बिलोंग करती हैं, और ये जो तीनों हैं वो तीनों इंडिया से बिलोंग करती हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 है, हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल ने खेलों को उद्योग का दर्जा दिया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी मिजोरम ने, ठीक है। अच्छा, मिजोरम ऐसा किया क्यों है? मिजोरम इसलिए ऐसा किया है कि खेल के क्षेत्र में रोजगार पैदा हो सके और लोग खेल में ज़्यादा से ज़्यादा अधिक इन्वेस्टमेंट कर सके, निवेश कर सकें, ठीक है। अगर हम बात मिजोरम की करते हैं तो इसकी राजधानी आइजोल है, ठीक है। यहाँ लोकसभा का सीट एक है, विधानसभा का सीट चालीस है, ठीक है। यहाँ के सीएम कौन है? जोरमथांगा यहाँ के सीएम है, मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के अगर गवर्नर की बात करें तो यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो हैं श्रीधरन पिल्लई, ठीक है, श्रीधरन पिल्लई। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है हाल ही में बलबीर सिंह दोछांस का निधन हो गया है, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए हॉकी से। बलबीर सिंह दोछांस जो थे वो हॉकी खेलते थे। इनके बारे में कोई चीज याद रखिएगा कि जब उन्नीस सौ छप्पन का ओलंपिक हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन का जब ओलंपिक हुआ था तो ये बलबीर सिंह दोछांस जो ही थे ये भारतीय टीम के कप्तान थे और इन्होंने फाइनल में पाकिस्तान को हराया था, ठीक है, फाइनल में पाकिस्तान को हरा के स्वर्ण पदक जीता था। अगर हम बात करते हैं तो फिर इनको जाके उन्नीस सौ सत्तावन में क्या हुआ था कि पद्मश्री सम्मान मिला था, ठीक है, पद्मश्री सम्मान मिला था। अगर हम यहीं पे बात कर लेते हैं हॉकी संघ की, तो हॉकी संघ का गठन दो हज़ार नौ में हुआ है। और अभी पुरुष टीम, पुरुष हॉकी टीम के कोच कौन है? अभी पुरुष हॉकी टीम के कोच हैं ग्राहम रीड, ग्राहम रीड। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस देश ने स्पेस ऑपरेशन स्क्वाड्रन को लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए जापान, ठीक है। ये करेगा क्या? ये जापान के द्वारा जितना भी उपग्रह लॉन्च किया गया है उसकी निगरानी करेगा और जापान की रक्षा करेगा। अगर हम लोग जापान की बात करते हैं तो जापान की राजधानी टोक्यो है, इसकी करेंसी येन है और यहाँ के जो अभी प्रधानमंत्री हैं वो हैं शिंजो आबे, ठीक है। कौन है? शिंजो आबे। चलिए चलिए अब आइए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 जो है हमारा वो कह रहा है हाल ही में किस देश की नौसेना ने नए लेजर हथियार का प्रशांत महासागर में परीक्षण किया है जो उड़ते विमान को भी नष्ट कर सकता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी अमेरिका। ठीक है, चलिए अगर हम बात अमेरिका की करते हैं तो अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी। ठीक है, यहाँ की राजधानी है डॉलर, अब करेंसी है डॉलर। और ये जो वाशिंगटन डीसी है ये याद रखिएगा पोटोमैक नदी पर स्थित है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty. Question number thirty कह रहा है हाल ही में संयुक्त राष्ट्र में भारत का नया स्थायी प्रतिनिधित्व किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A T N Tirumurti ने। ठीक है, अगर हम बात यूएन की कर लेते हैं तो यूएन का जो गठन हुआ है वो 1945 में हुआ था। इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है और अभी जो इसके अध्यक्ष हैं वो है एंटोनियो गुटेरस। ठीक है, एंटोनियो गुटेरस। अब मेंबर कंट्री कितना है इसका? एक सौ तिरानवे मेंबर कंट्री है यूएन का। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है भारतीय सेना में अफसर और महिला शांति दूत उत्तराखंड की किस मेजर को संयुक्त राष्ट्र सैन्य gender advocate of the year के अवार्ड से सम्मानित करेगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी ऑप्शन नंबर ए यानी सुमन गब, गबनी। ठीक है, ठीक है, देखिए याद रखिएगा सुमन गबनी के साथ साथ एक और लोगों को मिला है, वो ब्राजील की सैन्य कमांडर है, उनका नाम है कार्ला मैकईरो डे कास्के। ठीक है, ये उनका नाम है। चलिए, ये पहला बार है जब किसी भारतीय शांति रक्षक को इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है किस राज्य ने 1100 दुर्लभ पौधे को विलुप्त होने से बचाने के लिए अपने संरक्षण प्रयासों को उजागर करने वाली रिपोर्ट प्रकाशित की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड। ठीक है, उत्तराखंड से और याद रखिएगा उत्तराखंड ने हाल ही में होप पोर्टल लॉन्च किया है, बेरोजगारों के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया है, और इसने ही एक दृष्टि पोर्टल भी लॉन्च किया है। दृष्टि पोर्टल इसलिए लॉन्च किया कि कोरोना वायरस के बारे में सटीक जानकारी मिल सके। उत्तराखंड के अगर मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, और यहाँ के अगर राज्यपाल की बात करते हैं तो राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य। ठीक है, कौन है? बेबी रानी मौर्य। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty three. Question number thirty three है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रवासन आयोग की स्थापना की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी उत्तर प्रदेश ने किया है। ठीक है, अब उत्तर प्रदेश से कुछ और चीज याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश ही वर्चुअल अदालत के तहत, ठीक है, वर्चुअल अदालत के तहत सुनवाई करने वाला भी पहला राज्य है। ठीक है, इसने फिर जियो टैग कम्युनिटी किचन वाला भी पहला राज्य है। ठीक है, और इसने एक प्रवासी राहत मित्र ऐप भी लॉन्च किया है। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty four. Question number thirty four है, हाल ही में किस राज्य सरकार सैनिकों के लिए निःशुल्क बस सेवा शुरुआत की है? तो इसका जो सही आंसर है ये है राजस्थान। ठीक है, अगर राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान से और याद रखिएगा इसने एक राजकॉप सिटीजन ऐप भी लॉन्च किया है, राजकॉप सिटीजन ऐप। ठीक है, इसने एक स्माइल ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है, स्माइल नाम का ई लर्निंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ठीक है, और इसने एक आयु एवं सेहत साथी ऐप भी लॉन्च किया है। ठीक है, डॉक्टर से इसमें आप इस ऐप के थ्रू डॉक्टर से ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ के सीएम की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम है अशोक गहलोत, यहाँ के गवर्नर हैं कलराज मिश्रा, और यहाँ से इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि यहाँ घाना पक्षी विहार है, रणथंभौर अभ्यारण्य है, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty five. Question number thirty five है, हाल ही में किस राज्य ने अपने अस्पतालों में ऑक्सीजन पाइपलाइन की स्थापना की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बिहार। ठीक है, बिहार की अगर बात करते हैं तो बिहार के मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, यहाँ के गवर्नर हैं फागू चौहान, यहाँ लोकसभा में 40 सीट है, विधानसभा में 243 सीट है। और यहाँ बिहार के कुछ और योजना याद रखिएगा, जो है जल जीवन हरियाली योजना, ठीक है, जल जीवन हरियाली अभियान। उसके बाद याद रखिएगा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, उसके बाद याद रखिएगा मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना, ठीक है, और एक और याद रखिएगा पत्रकार सम्मान योजना। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे, यानी अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस किस तिथि को मनाया जाएगा? ठीक है, मनाया गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 25 मई को। ठीक है, ये देखिए इसके साथ सर्वप्रथम इसको मनाने की घोषणा उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था। और किसके द्वारा किया गया था? उस समय अमेरिका के जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे जिनका नाम था रोनाल्ड रीगन। ठीक है, रोनाल्ड रीगन, इन्हीं के द्वारा किया गया था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस संस्था के साथ खेलों और शारीरिक गतिविधियों के माध्यम से स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर बी, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति। ठीक है, आईओसी अगर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की बात करते हैं तो ये उन्नीस सौ चौरासी में फाइंड आउट हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो स्विट्जरलैंड में है। अगर हम बात डब्ल्यू एच ओ की करते हैं तो डब्ल्यू एच ओ उन्नीस सौ अड़तालीस में फाउंड आउट हुआ था और ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर है ये है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस देश ने हाल ही में अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चाइना ने। ठीक है, और इसका ये जो नाम है मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर है, इसका नाम इनने क्या रखा है? इसका नाम रखा है ए आर फाइव हंड्रेड सी। ठीक है, और इसको बनाया है किस कंपनी ने? इसको बनाया है aviation industry corporation of China. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कॉलिंग एप्लीकेशन कैचअप की लॉन्च कैचअप लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, फेसबुक। और फेसबुक के ऑनर या सीईओ कौन है? मार्क जकरबर्ग। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number forty. Question number forty कह रहा है, हाल ही में पीके नायर को किस देश में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, नाइजर में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number forty one. Question number forty one है, हाल ही में सेबी ने एनएचएआई पर कितने रुपए का जुर्माना लगाया? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, सात लाख रुपए। ठीक है, देखिए अगर हम एनएचएआई का बात करते हैं तो एनएचआई है क्या? एनएचएआई है national highway authority of India.
National highway authority of India, जिसको अगर आप हिंदी में बोलिएगा तो बोल सकते हैं भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, ठीक है। और इसके अभी अध्यक्ष कौन है? इसके अध्यक्ष हैं सुखबीर सिंह सिंधु, सुखबीर सिंह संधू, ठीक है। अगर हम बात यहीं पे सेबी की कर लेते हैं, ठीक है, तो अगर हम बात सेबी की करते हैं तो सेबी के जो फुल फॉर्म है वो है securities and exchange board of India, ठीक है। और सेबी का हेडक्वार्टर मुंबई में है और सेबी का अभी जो अध्यक्ष है वो है अजय त्यागी, ठीक है। अब बात आती है कि आखिर सेबी ने फाइन लगाया क्यों एनएचएआई पे सात लाख रुपए का। तो देखिए वित्त वर्ष 2016 से लेके वित्त वर्ष 2019 के बीच अर्धवार्षिक वित्तीय परिमाणों की जानकारी देरी, देने में देरी किया था एनएचआई, इसी के कारण सेबी ने उस पर सात लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि पूर्णबंदी के दौरान घरेलू हिंसा के बढ़ते मामलों के बीच किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने इससे निपटने के लिए एक विधिक सेवा प्राधिकरण का गठन किया है तथा इसका नाम सहेली रखा है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली ने, ठीक है। और अभी दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल हैं। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 43। हाल ही में देश के किसानों और छोटे कारोबारियों की सुविधा के लिए किस पेमेंट बैंक ने मास्टर कार्ड के साथ साझेदारी की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, Airtel payment bank ने यह काम किया है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है हाल ही में किस राज्य ने 800 किलोमीटर सड़क को हर्बल सड़क के रूप में विकसित करने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, Uttar Pradesh. देखिए हर्बल सड़क है क्या? हर्बल सड़क ये है कि सड़क के दोनों ओर औषधीय पौधे लगाए जाएंगे, जैसे कि नीम, आंवला, पीपल, ये सारे पौधे औषधीय पौधे होते हैं और यही सड़क के दोनों तरफ लगाए जाएंगे, इसी को हर्बल सड़क के रूप में बोला गया है, ठीक है। अगर हम बात यहीं पे यूपी की कर लेते हैं तो यूपी का गठन कब हुआ था? 1950 में हुआ था। यहाँ के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। यूपी से और याद रखिएगा यहाँ दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। साथ ही साथ और याद रखिएगा यहाँ पीलीभीत, आमनगढ़ टाइगर रिजर्व है और याद रखिएगा रानीपुर, चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा, हस्तिनापुर, ये सब वन्य जीव अभ्यारण्य भी कहाँ है? यूपी में ही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है किस राज्य में हाल ही में राज्य स्वास्थ्य पंजी के माध्यम से अपने सभी नागरिकों के स्वास्थ्य डाटाबेस बनाए रखने के लिए एक परियोजना शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, कर्नाटक ने किया है, ठीक है। अगर हम कर्नाटक की बात करते हैं तो कर्नाटक के सीएम कौन है? बी एस येदियुरप्पा। यहाँ के राज्यपाल हैं वजुभाई वाला। यहाँ के कुछ लोक नृत्य याद रखिएगा, यक्षगण, कुनीता, करगा, ये सब यहाँ के लोक नृत्य हैं। यहाँ से एक चीज और याद रखिएगा, यही क्या है, हिडकल परियोजना है, कर्नाटक में ही हिडकल परियोजना है, और जो कि किस नदी पे है, घाट प्रभा नदी पर। ठीक है, घाट प्रभा नदी पर यह परियोजना है। और याद रखिएगा कर्नाटक से कि यहाँ बांदीपुर, बनरघट्टा, नागरहोल, ये सब राष्ट्रीय उद्यान है। साथ ही साथ याद रखिएगा चिंकारा, भंदरा, सोमेश्वर, ये सारे अभ्यारण्य भी कहाँ है, कर्नाटक में ही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 46। ये कह रहा है हाल ही में किस राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री अजीत जोगी का चौहत्तर साल की आयु में निधन हो गया है? तो इसका जो सही आंसर है ये है ऑप्शन नंबर ए छत्तीसगढ़। ठीक है, ये छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री थे। तो छत्तीसगढ़ का गठन कब हुआ था? छत्तीसगढ़ का गठन हुआ एक नवंबर 2000 को। ठीक है, यहाँ के अभी तत्कालीन मुख्यमंत्री कौन है? तत्कालीन मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। ठीक है, यहाँ के अगर लोक नृत्य की बात करते हैं तो या, याद रखिएगा साइला, सुआ, टपाली, नाचा, ये सब लोक नृत्य यहीं के हैं छत्तीसगढ़ के। यहाँ याद रखिएगा लोकसभा में ग्यारह सीट है, विधानसभा में नब्बे सीट है। ठीक है, साथ ही साथ यहाँ से और याद रखिएगा कि यहाँ इंद्रावती, कांगेर घाटी, गुरु घासीदास घास, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में ही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है हाल ही में किसने हैशटैग सेफ होम अभियान का शुभारंभ किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ए और बी दोनों, मतलब डब्ल्यू एच ओ और फीफा दोनों ने दोनों किया है ये काम। अगर हम डब्ल्यू एच ओ की बात कर लेते हैं तो इसका गठन 1948 में हुआ है, हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में। फीफा की बात करते हैं तो इसका गठन 1904 में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में आईओसी ने ओलंपिक चैनल कमीशन का सदस्य किसे बनाया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी नरिंदर बत्रा को। ठीक है, देखिए नरिंदर बत्रा अभी तत्कालीन में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के भी प्रमुख है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के भी प्रमुख है। ठीक है, अगर हम बात आईओसी की करते हैं तो आईओसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? आईओसी का हेडक्वार्टर जो है, ठीक है, आईओसी का जो हेडक्वार्टर है वो है लॉजन स्विट्जरलैंड में, लॉजन स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे कुछ और समर ओलंपिक्स या विंटर ओलंपिक्स की कर लेते हैं, ठीक है, तो समर ओलंपिक्स की अगर बात करते हैं तो 2021 का जो समर ओलंपिक है वो टोक्यो में होगा, 2024 का जो समर ओलंपिक है वो पेरिस में होगा, और 2028 का जो समर ओलंपिक्स है वो लॉस एंजल्स यानी यूएसए में होगा। ठीक है, अगर हम बात विंटर ओलंपिक्स की करते हैं तो 2022 का जो विंटर ओलंपिक है वो बीजिंग चाइना में होगा, और 2026 का जो विंटर ओलंपिक है वो इटली में होगा। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है ये सब क्वेश्चन। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 49। हाल ही में आर श्रीलेखा किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी नियुक्त हुई हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी केरल। ठीक है, याद रखिएगा ये केरल की सबसे पहले आईपीएस अधिकारी भी थी, महिला आईपीएस अधिकारी भी यही थी केरल की। ठीक है, अगर हम केरल की बात करते हैं तो यहाँ के जो सीएम है वो है पिनराई विजयन।
और यहाँ के राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान। ठीक है, केरल से और याद रखिएगा कि यहाँ साइलेंट वैली, पेरियार और अन्नामुदाई, ये तीनों नेशनल पार्क भी कहाँ है? केरल में ही है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है हाल ही में किस देश में 1100 साल पुराना शिवलिंग पाया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी वियतनाम में पाया गया है। ठीक है, अगर वियतनाम की बात करते हैं तो इसका कैपिटल हनोई है और इसका जो करेंसी है वो है वियतनामीज डोंग। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 51। 51 कह रहा है हाल ही में किस राज्य सरकार ने नीट के उम्मीदवारों के लिए मुफ्त ऑनलाइन कोचिंग शुरू की है? नीट की अगर बात करते हैं तो नीट आप लोगों को पता ही होगा, मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम है नीट, और नीट का फुल फॉर्म क्या होता है? National eligibility cum entrance test. ठीक है, और ये शुरू किसने किया? ये शुरू किया तेलंगाना ने। ठीक है, चलिए तेलंगाना देखिए नीट के साथ साथ और जेई मेंस और बहुत सारे एग्जामों के लिए ये शुरू किया है मुफ्त ऑनलाइन कोचिंग सेंटर। चलिए क्वेश्चन नंबर 52 है, ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के चेयरमैन और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, S A Rajeshwari. ठीक है, अगर हम ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की बात करते हैं तो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसका फाउंड ये हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रतिवर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को पीछे वीडियोज में बता चुका हूँ। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 31 मई। देखिए, और इसका थीम क्या था ये याद रखिएगा, इसका थीम था protecting youth from industry manipulation and preventing them from tobacco and nicotine use. क्या था? Protecting youth from industry manipulation and preventing them from tobacco and nicotine use. ठीक है, तो ये इसका थीम था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है वित्त वर्ष 2019-20 में भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा देश रहा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, सिंगापुर। ठीक है, अगर हम बात सिंगापुर की कर लेते हैं तो यहाँ की यहाँ की मुद्रा कहाँ है, क्या है? डॉलर है। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? यहाँ के प्रेसिडेंट हैं हलीमा याकूब। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 है, central institute of plastic engineering and technology यानी सीपेट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका जो नाम बदल के रखा गया है वो है central institute of petrochemicals engineering and technology, means option number C जो होगा ये इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है हाल ही में भारतीय नौसेना के किस प्रतिष्ठान में अग्नि प्रस नामक एक मिसाइल पार्क की आधारशिला रखी गई है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी I N S Kalinga. और कहाँ रखा गया है ये? आंध्र प्रदेश में रखा गया है, याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश में रखा गया। अगर हम भारतीय नौसेना की बात कर लेते हैं तो भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को मनाया जाता है, इंडियन नेवी डे। ठीक है, और अभी इसके चीफ कौन है? अभी इसके चीफ हैं करमबीर सिंह।
और कौन से चीफ हैं, मतलब ट्वेंटी फोर्थ चीफ हैं, ठीक है। और भारतीय नौसेना का हेडक्वार्टर तो नई दिल्ली में ही है, ये तो सब जानते होंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रवासियों के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड। अगर हम बात उत्तराखंड की करते हैं तो इसी ने अभी हॉप पोर्टल लॉन्च किया बेरोजगारों के लिए और एक दृष्टि लॉन्च किया पोर्टल जो कि कोरोना वायरस के बारे में सटीक जानकारी देगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है, हाल ही में किस राज्य ने लाख की खेती को अब कृषि का दर्जा दे दिया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि छत्तीसगढ़ ने, ठीक है। और छत्तीसगढ़ से और इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, इसने एक सी घाट ऐप लॉन्च किया है, ठीक है, और छत्तीसगढ़ में ही लॉन्च हुआ है राजीव गांधी किसान न्याय योजना, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मेरा पानी मेरी विरासत योजना शुरू की गई है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, हरियाणा ने, ठीक है। अगर हम हरियाणा की बात करते हैं तो हरियाणा का गठन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ है। इसके जो सीएम है वो मनोहर लाल खट्टर हैं। यहाँ के गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य। यहाँ लोकसभा में 10 सीट है और 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो यही कम है, मतलब 879 फीमेल है पर 1000 मेल पे, ठीक है। यहाँ का स्टेट फ्लावर लोटस है, यहाँ का जो स्टेट ट्री है वो पीपल है। यहाँ से एक चीज़ और याद रखिएगा, यहाँ सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में मिसाइल पार्क अग्निप्रस्थ की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो यह भी हमने पीछे देखा ही है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी आंध्र प्रदेश, ठीक है। आंध्र प्रदेश से और कुछ याद चीज रखिएगा, इसने एक निगाह ऐप लॉन्च किया है, इसने कोविड फार्मा लॉन्च किया है, ठीक है। एक इनने जगन्नाथ विद्या दिवेना योजना भी लॉन्च किया है और इसने मोबाइल हैंडवाश सुविधा स्टेशन भी यहीं से बिलोंग करता है आंध्र प्रदेश से। तो ये सारा चीज़ आप याद रखिएगा आंध्र प्रदेश से, ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह से आपको Current affairs के हर एक वीकली वीडियोज मिलते रहेंगे, जिसमें पूरे Current affairs आपका कवर करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ ये वीडियो कैसा लगा ये जरूर कमेंट करके बताइएगा। Thanks for watching.